आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। पहले एक अपील। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका ज़रूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर ना निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ़ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। केंद्र सरकार ने घरेलू बाज़ार में खाद्य तेलों की कीमतें कम करने के उद्देश्य से इनकी भंडारण सीमा तय कर दी है। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने अगले वर्ष इकतीस मार्च तक खाद्य तेलों और तिलहनों का स्टॉक रखने की सीमा निर्धारित की है। मंत्रालय के अनुसार इस फैसले से देश भर के उपभोक्ताओं को राहत मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में खाद्य तेलों की ऊँची कीमतों का घरेलू बाज़ार पर भी असर पड़ रहा है। मंत्रालय ने बताया कि ऐसी बहुआयामी नीति बनाई गई है जिससे खाद्य तेलों जैसी आवश्यक वस्तुओं के मूल्य नियंत्रण में रहें। इसके अंतर्गत आयात शुल्क व्यवस्था तर्कसंगत बनाई गई है और सभी हितार्थियों को स्टॉक की जानकारी स्वयं से घोषित करने के लिए वेब पोर्टल शुरू किया जा चुका है। केंद्र सरकार ने अब तक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को पंचानवे करोड़ छियानवे लाख से अधिक कोविड रोधी टीके निःशुल्क उपलब्ध कराए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि आठ करोड़ अट्ठाईस लाख टीके अभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और निजी अस्पतालों के पास मौजूद हैं। प्रदेश में कोविड वैक्सीनेशन निरंतर जारी है। प्रदेश में अब तक छह करोड़ इक्यावन लाख छियानवे हज़ार आठ सौ पैंतीस व्यक्तियों को कोरोना वैक्सीन के टीके लगाए गए। कल दो लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ चौरासी व्यक्तियों को कोरोना टीके लगाए गए। प्रदेश में कल साठ हज़ार तीन सौ उनहत्तर कोरोना की जांचें हुई, जिनमें नौ नए पॉजिटिव प्रकरण आए। पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत रही। प्रदेश में एक हज़ार छह सौ इकहत्तर फीवर क्लिनिक संचालित हैं। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश हिमाचल प्रदेश के चीफ जस्टिस रहे आर वी मलिमथ होंगे, जबकि मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस मोहम्मद रफीक उनकी जगह हिमाचल प्रदेश का दायित्व संभालेंगे। इसके अलावा मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को कलकत्ता हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया है। मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफीक ने इस साल तीन जनवरी को मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस का दायित्व संभाला था। आज विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है। इस अवसर पर प्रदेश भर में मानसिक स्वास्थ्य से जुड़े अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। दुनिया भर में मानसिक स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने उन्नीस सौ बानवे से इसकी शुरुआत की थी। इस वर्ष की थीम एक आसमान दुनिया में मानसिक स्वास्थ्य रखी गई है। इंदौर ज़िले में इस अवसर पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय का मनोरोग विभाग एक जागरूकता रैली का आयोजन किया गया।
शाम को महाविद्यालय परिसर में मानसिक स्वास्थ्य के लिए काम कर रही संस्थाओं के लिए नशा मुक्ति और मानसिक स्वास्थ्य विषय पर लघु फ़िल्म का प्रदर्शन किया जाएगा। इसके बाद मानसिक स्वास्थ्य विषय पर आयोजित चित्रकला प्रतियोगिता के विजेता छात्र छात्राओं को सांसद शंकर लालवानी पुरस्कृत भी करेंगे। मंडला ज़िले की अमूल्य धरोहर वन संपदा, आदिवासी लोक नृत्य, पुरातात्विक संस्कृति एवं इतिहास का उत्सव कान्हा में बाहर कोदो कुटकी तिहार आज से शुरू हो गया है। सत्रह अक्टूबर तक चलने वाले इस उत्सव का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल और फग्गन सिंह कुलस्ते ने किया। कोदो कुटकी तिहार कान्हा नेशनल पार्क क्षेत्र की ग्राम पंचायत भवन मोर्चा में बेगा तथा जनजातीय संस्कृति आधारित थीम पर जिला प्रशासन का अभिनव प्रयास है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मतदाता जागरूकता अभियान के तहत खंडवा ज़िले के पंधाना में ईवीएम एवं वीवीपैट मशीन का प्रदर्शन कर मतदाताओं को जागरूक किया गया। शिवपुरी ज़िले में भी एक नवंबर से पंद्रह नवंबर तक रिकॉर्ड शुद्धिकरण अभियान चलाया जाना है। इसके संबंध में राजस्व रिकॉर्ड में जो भी त्रुटियाँ हैं, उनमें सुधार किया जाएगा। मुरैना स्थित पुलिस परेड ग्राउंड में प्रत्येक रविवार को योग शिविर का आयोजन होगा। होशंगाबाद ज़िले में रबी फ़सल बोनी की तैयारियों को शुरू हो गई हैं। तीन लाख तीस हज़ार हेक्टेयर में रबी फ़सल बोने का लक्ष्य रखा गया है। धार ज़िले में पच्चीस गाँवों में ओबीएफ प्लस घोषित किया गया है। अमृत महोत्सव के अंतर्गत कटनी ज़िले के विभिन्न गाँवों में विधिक साक्षरता शिविर लगाए गए। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।